हे बगवान, शुकर है अम्बानी की शादी किसी तरह खतम तो हुई, पूरे साथ महने लग गए, पाच हजार करोर खर्च हुए, सोचो कितने किसान बच चाते इस पैसे से सबसे पहले एक खूब शांदार इंगेजमेंट पार्टी हुई, रादिका और अनन्तम बानी के लिए, जन्वरी में खूब स्टार्ज पहुँचे नाचने गाने के लिए, सलमान, एसार के और ओरी, ये कौन है भला? फिर मार्च में एक बड़ी प्री वेडिंग पार्टी हुई, जहां बॉलिवोड स्टार्ज ने परफॉर्मेंस दिये, और जकरबर्ग, गेट्स, रिहाना जैसे प्रसिद लोग पहुँचे, पचास गरीब कपल्स की शादी कराई गई, पचास क्यों, सो क्यों नहीं, पैस की कमी तो हैं नहीं, फिर मार्च में जाम नगर में हुआ खूब बड़ा इवेंट, जहां छोटे बाबा की सेंक्चुरी है, पचास हातियों के लिए, फिर पचास का चकर, संक्राचारी ने वोड़ा होगा, पचास शुब है, 12 जुलाई से शुरू ही में शादी के इवेंट्स, उनके बंगले अंटला में, हिलरी क्लिंटिन, टोनी ब्लेर, अडेल, फीफा के प्रेजडेंट, और डबलू-डबलू-ई के रेसलर जॉन सीना, वो कौन हैं भाई, नीता भावी ही जानती होंगी, प्राइम मिनिस्टर मोधी भी पहुँचे, पूरी फैमिली को ब्लेस करने के लिए, रैप सिंगर पिटबुल भी पहुँचे, अमिताब बच्चन की पूरी फैमिली और कारडाशियन सिस्टर्स, क्या अजीब और गरीब गेस लिस्ट है ये, मानना पड़ेगा, शंकराचारिय भी आये, अमिताब बच्चन को गले से लगा लिया, बाबा राम देव, एसार के और सालमान के साथ खूब नाच रहे थे, और कारडाशियन के साथ मजाग कर रहे थे, बड़े बड़े नेता पहुँचे, हमारे एक्स प्रेजडेंट राम नात कोविंद भी आए, कुछ अपने पुजेशन की लिहास तो रखनी चाहिए थी, अखलेश दास अपने डिंपल के साथ आए, बिना लाल टोपी के, शरत पवार भी आए, जब इतना ब्लाइक मनी है, तो अपना चेहरा क्यों नहीं ठीक करा लिते, फड़नवेस आए, अपने परिवार के सा स्मिती एरानी भी अपने पती के साथ पहुँची, अब उनकी शान में थोड़ा कमी आ गई है, हार के बाद, हे भगवान, कारडाशियन सिस्टर्स भी पहुँची, पूरे चमक धमक के साथ, पुरी और उनका लंबा चोड़ा परिवार, ममता दी अपने अंटराश के साथ पूरे शान और शौकत के साथ, खुदा का शुकर है, उबामा, राहुल और टरंप नहीं पहुचे, अपजेशन ने अलेक्टरल बांड्स के मुद्दे पर इस एलेक्शन में बहुत चल्लपों मचाई रखी थी, अमबानीज ने रीसंट एलेक्शन में मोदी को 600 करोड दिय उससे ज़्यादा तो अमबानीओं ने अपनी शादी में खर्च कर दिये, सच है कि 60% शेर एलेक्टरल बांड्स का बीजेपी को मिला, पर ममतादी, केजरीवाल और राहुल ने भी अच्छा खासा डोनेशन लिया बांड्स के द्वारा, अब तो सुप्रीम कोर्ट ने एले कुछ तिक्डम से फायदा उठा ही लेंगे, कॉपरेट्स और पाउर बोकर्स के बीच में करप नेक्सिस जारी रहेगा, हमें एक स्वच भारत अभियान चाहिए करप्शन साफ करने के लिए, जैसे एक स्वच भारत अदोलन चालाया गया था गंदगी साफ करने के लिए, अब देखते हैं आगे आगे होता है क्या